ओके, तो अगर आप भी PVC voter ID card घर बैठे ऑनलाइन अप्लाई करना या फिर ऑर्डर करना चाहते हो तो ये पूरा प्रोसेस हम इस वीडियो के अंदर में आपको बताने वाले। सबसे पहले तो आपको इस वेबसाइट पे आना है voters dot E C I dot G O V dot in. ये वोटर कार्ड का ऑफिशियल वेबसाइट है जहां से आप PVC voter ID card के लिए अप्लाई कर सकते हो या फिर ऑर्डर कर सकते हो। तो मैंने इस वेबसाइट का लिंक ऑलरेडी अपने डिस्क्रिप्शन में दे दिया, तो वहाँ पे क्लिक करके डायरेक्ट इस वेबसाइट पे आप आ जाओगे। एंड यहाँ पे आने के बाद में आपको फॉर्म सेक्शन में आपको देखना है, तो फॉर्म सेक्शन में आपको चार फॉर्म मिलेंगे, form six, form six A, form seven and form eight. हमारे काम का है फॉर्म एट, जिससे कि हम यहाँ घर बैठे online PVC voter ID card के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पर सिंपल सा फिल फॉर्म एट पे क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे अकाउंट लॉगिन करने के लिए बोलेगा। तो अगर आप ई सी आई डॉट यानी वोटर कार्ड के ऑफिशियल वेबसाइट पे पहले कोई अकाउंट क्रिएट किया होगा तो यहाँ पे अपना mobile number, password and captcha fill करके and request generate request O T P generate करके अकाउंट को लॉगिन कर सकते हो। लेकिन अगर आप इस वेबसाइट पे पहली बार विजिट कर रहे हो और आपने अभी तक इस वेबसाइट पे कोई भी अकाउंट क्रिएट नहीं किया है तो सिंपल सा यहाँ पे साइन अप ऑप्शन पे क्लिक करना है एंड यहाँ पे आपको नया अकाउंट क्रिएट करना है। सबसे पहले यहाँ पे हम अपना मोबाइल नंबर को एंटर करते हैं, जो भी हमारा मोबाइल नंबर है आप अपना देख लेना कौन सा मोबाइल नंबर आपको देना है। एंड मोबाइल नंबर एंटर करने के बाद यहाँ पे ईमेल एड्रेस है, तो आपको अगर देना हो ईमेल एड्रेस दे सकते हो, नहीं देना हो छोड़ सकते हो, लेकिन हम यहाँ पे अपना ईमेल एड्रेस भी डाल देता हूँ ताकि हम हमारे लिए एक अच्छा ऑप्शन हो जाए, क्योंकि ओ टी पी वगैरह अगर फ़ोन पे नहीं है तो वहाँ पे भी हमको मिल सकता है। एंड उसके बाद यहाँ पे ये जो कैप्चा दिख रहा है सामने, इस कैप्चा को हमको यहाँ पे फिल करना है। सो इसको भी हम फिल कर लेते हैं। एंड ये सभी फिल होने के बाद यहाँ पे सिंपल सा कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। कंटिन्यू के ऑप्शन में जैसे क्लिक करेंगे तो नेक्स्ट यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा जिसमें first name, last name, password, confirm password करना है। तो फर्स्ट नेम में अपना जो भी नाम का पहला अक्षर वो डाल देते हैं एंड लास्ट नेम में अपना पूरा नाम डालते हैं एंड पासवर्ड आप अपने हिसाब से क्रिएट कर लीजिएगा। एटलीस्ट आठ डिजिट का पासवर्ड यहाँ पे आपको क्रिएट करना होगा जिसमें सभी अक्षर मिक्स मिक्स होना चाहिए। सो यहाँ पे मैं अपना आठ अक्षर का यहाँ पे पासवर्ड को डाल देता हूँ। एंड उसके बाद में जो भी हमने पासवर्ड में डाला उसको कंफर्म पासवर्ड में भी हमको डालना पड़ेगा। सो इसको भी डाल दिया। अब यहाँ पे रिक्वेस्ट ओटीपी पे क्लिक करेंगे। जो भी हमने मोबाइल नंबर और जो भी ईमेल दिया है वो दोनों पे हमारा ओटीपी आया होगा। सो मैं यहाँ पे थोड़ा सा इंतज़ार करता हूँ जब तक ओटीपी आ जाए। एंड उसके बाद में यहाँ पे मोबाइल नंबर का ओटीपी ऊपर एंड नीचे यहाँ पे ईमेल एड्रेस का ओटीपी डालना है। सो एक बार ओटीपी आ जाए उसके बाद यहाँ पे हम डालते हैं। ओके, तो हमारे पास ओटीपी आ चुका है। मैं यहाँ पे ओटीपी एंटर कर देता हूँ। एंड उसके बाद ईमेल एड्रेस में भी, ईमेल आईडी में भी हमको देखना पड़ेगा, ईमेल आया होगा। ओके, यहाँ पे भी हमको ओटीपी आ चुका है।
सो ये दोनों यहाँ पर डाल दिया हमने। एंड डालने के बाद यहाँ पे वेरीफाई का ऑप्शन मिलता है, यहाँ पे सिंपल सा क्लिक करेंगे। जैसे क्लिक करेंगे हमारा अकाउंट यहाँ पे साइन हमारा सक्सेसफुली यहाँ पे अकाउंट नया साइन अप हो गया। अभी ये हमको यहाँ पे लॉगिन सेक्शन में लाएगा, जहाँ पे हमको सिंपल सा फिर से यहाँ पे जो भी हमने अकाउंट क्रिएट किया है जिसमें मोबाइल नंबर से उसको यहाँ पर डालना है एंड पासवर्ड डालना है, कैप्चा डालना है, उसके बाद रिक्वेस्ट ओटीपी के साथ लॉगिन करना है। तो जो भी मोबाइल नंबर मैं डाल दिया एंड पासवर्ड पे जो भी हमने पासवर्ड अभी क्रिएट किया तो उस पासवर्ड को यहाँ पे मैं एंटर करेंगे एंड उसके बाद में यहाँ पे जो कैप्चा दिख रहा है इस कैप्चा को हम यहाँ पे फिल करेंगे एंड ये होने के बाद सिंपल रिक्वेस्ट ओटीपी पे क्लिक करेंगे एंड हमारे मोबाइल फ़ोन पे एक ओटीपी आएगा, उसको मैं यहाँ पर डालूंगा। उसके बाद यहाँ पे हमारा अकाउंट लॉगिन हो जाएगा। ओके, ओटीपी डालने के बाद वेरीफाई एंड लॉगिन पर क्लिक करेंगे एंड यहाँ पे हमारा अकाउंट लॉगिन हो चुका है। एंड इसके बाद आपको फिर से फिल फॉर्म एट पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे क्लिक करोगे तो ये जो कि फॉर्म खुल जाएगा, क्योंकि अब आप यहाँ पे अकाउंट लॉगिन कर लिए। यहाँ पे दो ऑप्शन मिलेंगे आपको, एप्लीकेशन फॉर सेल्फ एंड दूसरा एप्लीकेशन फॉर अदर इलेक्टर। तो यहाँ पे अगर आपने उस मोबाइल नंबर से अकाउंट बनाया है जो कि आपके Voter ID Card से लिंक था, तो यहाँ पे सेल्फ का ऑप्शन आपका यहाँ पे दिखाएगा और वहाँ पे क्लिक करोगे तो ऑटोमेटिक आपका जो भी यूटीआई नंबर होगा, ईपिक नंबर होगा, जो कि सिलेक्ट कर लेगा। लेकिन हमने जो अकाउंट क्रिएट किया वो जो कि दूसरे मोबाइल नंबर से किया है, इस कारण से यहाँ पे सेल्फ का ऑप्शन में हमारा यूटीआर नंबर नहीं डिटेक्ट कर रहा है। सो यहाँ पे अदर ऑप्शन पे क्लिक करना है एंड जो भी Voter ID Card को हमको PVC Voter ID Card के लिए अप्लाई करना है या फिर ऑर्डर करना है, उस, उस Voter ID Card का यहाँ पे इपिक नंबर डालेंगे एंड उसके बाद में यहाँ पे सबमिट के ऑप्शन पे सिंपल सा क्लिक करेंगे एंड यहाँ पे थोड़ा सा लोडिंग लेगा। एंड लोडिंग लेने के बाद में यहाँ पे आपका जो भी इपिक नंबर आपने डाला है उसका यहाँ पे पूरा डिटेल शो करेगा। एंड थोड़ा सा नीचे आओगे तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा ओके का, सिंपल से ओके के ऑप्शन पे क्लिक करना है। एंड जैसे ओके के ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो एप्लीकेशन पर यहाँ पे आपको चार ऑप्शन मिलेंगे। तो यहाँ पे सबसे पहला शिफ्टिंग के लिए आपको ये ऑप्शन सेलेक्ट करना पड़ेगा, कोई करेक्शन करना चाहते हो तो फिर दूसरा ऑप्शन सेलेक्ट करना है। लेकिन PVC Voter ID Card apply करने या फिर ऑर्डर करने के लिए तीन नंबर में यहाँ पे issue of replacement EPIC without any correction, इसको आपको सिलेक्ट करना है एंड उसके बाद यहाँ पे ओके के ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे क्लिक करोगे यहाँ पे थोड़ा सा लोडिंग लेगा एंड लोडिंग लेने के बाद यहाँ पे आपका state and district automatic fetch कर लेगा एंड जो भी असेंबली नंबर होगा वो भी यहाँ पे आपका फेच कर लेगा। थोड़ा सा यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करोगे एंड उसके बाद इसमें जो आपका ए ए सेक्शन है इसमें आपको कुछ नहीं करना है, ये जिस तरह है उस तरह आपको छोड़ देना है एंड यहाँ पर सिंपल सा नेक्स्ट ऑप्शन पर क्लिक करना है। एंड ये चीज़ आपको यहाँ पे भी दिखाएगा A B C D E, यानी आपको पूरे पांच स्टेप कंप्लीट करना है। तो ए स्टेप में आपको कुछ नहीं करना, सिंपल नेक्स्ट का ऑप्शन पर क्लिक करना है। एंड उसके बाद बी सेक्शन में आप आइएगा तो बी सेक्शन में आपका जो भी इपिक नेम, इपिक नंबर आपने डाला होगा उसका नाम यहाँ पे आपको शो करेगा। एंड नीचे आधार कार्ड का ऑप्शन है, मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी का ऑप्शन मिलता है। सो यहाँ पे हमको कुछ छेड़छाड़ नहीं करना है क्योंकि हमको सिंपल हमारा जो Voter ID Card है उसका ही टू को भी एक PVC voter ID card हम ऑर्डर करें, अप्लाई करें, तो यहाँ पे हमको कुछ चेंजेस करने की ज़रूरत नहीं है। सिंपल सा यहाँ पे हमको फिर से नेक्स्ट करना है एंड नेक्स्ट जैसे ही करेंगे तो हमको सी सेक्शन में बोलेगा I submit application for tick any of the following, जो कि ऑटोमेटिक सिलेक्ट रहेगा। Issue of replacement EPIC without any correction, यानी बिना कुछ ही करेक्शन किए हुए, बिना कुछ सुधार किए हुए अपने Voter ID Card का पीवीसी कार्ड चाहते हैं। सो ये ऑप्शन ऑटोमेटिक फिल रहेगा, तो इसको आप चेंज नहीं कर सकते हो। एंड उसी के नीचे आपको देखने को मिलेगा application for issue of replacement EPIC without correction. So यहाँ पे आपको तीन ऑप्शन देखने को मिलेगा, पहला लोस्ट, दूसरा destroyed due to reason beyond control like flood, fire, other natural disaster and तीसरा यहाँ पे मल्टीलेटेड। तो यहाँ पे फर्स्ट अगर सिलेक्ट करते हो तो इसके अंदर में आपको एफ I R copy जमा कराना पड़ेगा। जो भी आप पुलिस रिपोर्ट करते हो, नहीं थाना में जाके F I R, F I R आपने किया होगा कि हमारा Voter ID Card गुम गया या फिर चोरी हो गया, तो उसका एक एफ I R copy आपको यहाँ पर डालना पड़ेगा। दूसरा ऑप्शन में आपको इसमें कोई डॉक्यूमेंट देने की ज़रूरत नहीं होती है। यहाँ पे अगर आपका Voter ID Card फट गया है या फिर उसमें का जो भी मिसप्रिंट हो गया, जो भी लिखा हुआ था वो सभी मिट गया है या फिर वो टूट गया है, तो ये दूसरा ऑप्शन सेलेक्ट करना होता है। एंड मल्टीलेटेड में ये होता है कि जो मतलब डॉक्यूमेंट में चीज़ें होना चाहिए वो जो कि सही तरीके से विजिबल नहीं है या फिर सही तरीके से नहीं है, तो ये जो कि तीसरा ऑप्शन सेलेक्ट करना होता है। लेकिन जो बेस्ट ऑप्शन है वो जो कि दूसरा है। एंड उसके बाद यहाँ पे सिंपल नेक्स्ट ऑप्शन पे क्लिक करेंगे एंड उसके बाद हम डी सेक्शन में आ जाएंगे जिसमें डिक्लेरेशन बोलेगा एंड यहाँ पे आपको डेट दिखाएगा कौन से डेट को आप ये फॉर्म सबमिट कर रहे हो एंड यहाँ पे आपको पैलेस डालने के लिए बोलेगा। तो सिंपल सा जहाँ से भी आप फॉर्म सबमिट कर रहे हो वहाँ का आपको पैलेस डाल देना है। मैं इस फॉर्म को दिल्ली से सबमिट कर रहा हूँ तो मैं यहाँ पे दिल्ली डालूंगा एंड उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट करेंगे। आप चाहो तो यहाँ पैलेस में अपना डिस्ट्रिक्ट नाम भी डाल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। एंड उसके बाद नेक्स्ट करना है। नेक्स्ट जैसे करोगे तो यहाँ पे आपको कैप्चा फिल करने के लिए बोलेगा, तो ये जो आपको कैप्चा दिख रहा है सामने वो जो कि आपको यहाँ पे फिल कर देना है। मैं यहाँ पे कैप्चा डाल देता हूँ सिक्स एम एंड उसके बाद यहाँ पे प्रीव्यू एंड सबमिट का ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे प्रीव्यू एंड सबमिट का ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और शायद हमारा कैप्चा गलत हो गया, A I I V Y C and उसके बाद फिर से यहाँ पे प्रीव्यू एंड सबमिट का ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अभी हमारा कैप्चा सही डला है। एंड उसके बाद में जो भी आपने फॉर्म के फॉर्म आपने फिलअप किया है उस फॉर्म का यहाँ पे आपको प्रीव्यू देखने को मिलेगा, जिसमें आपका इपिक नंबर, आपका नाम एंड जो भी आपने चेंजेस किया होगा सभी यहाँ पे आपको दिखाएगा। तो हमने तो कुछ ज़्यादा चेंजेस नहीं किया, बस यहाँ पे विदाउट करेक्शन के साथ अपना PVC voter ID card apply कर रहे हैं। सो यहाँ पे हमारा कुछ यहाँ पे ज़्यादा चेंजेस नहीं है, बस हमने जो ऑप्शन चूज़ किया है वो जो कि हमारे यहाँ पे दिखाई दे रहा है। एंड ये सब सही है तो एक बार आप देख लोगे। एंड उसके बाद में अगर आपको लगता है कुछ चेंजेस करो तो यहाँ पे कीप एडिटिंग में जा करके आप चेंज कर सकते हो, लेकिन सही है तो यहाँ पे आपको सिंपल सबमिट का ऑप्शन पे क्लिक करना है। सबमिट के ऑप्शन पे जैसे ही क्लिक करोगे तो यहाँ पे पूछेगा आर you sure, क्या आप इस फॉर्म को सबमिट करने के लिए आ, मतलब श्योर है तो यस I am sure यहाँ पे यस करना है। एंड अगर आप नो है, अगर आप श्योर नहीं है तो यहाँ पे सिंपल नो करो। तो मैं यहाँ पे श्योर हूँ, मेरा पूरा सही है तो मैं यहाँ पे यस करता हूँ। एंड यस जैसे ही करेंगे तो यह फॉर्म जो कि सक्सेसफुली voter card के ऑफिशियल वेबसाइट्स पे यहाँ पे सबमिट हो जाएगा। एंड हमको एक रेफरेंस नंबर यहाँ पे देखने को मिलेगा। एंड इस रेफरेंस नंबर की मदद से हम अपने PVC voter ID card को ट्रैक कर पाएंगे कि हमारा PVC voter ID card कहाँ तक पहुँचा और उसका प्रोसेस कहाँ तक हुआ। एंड इस, इसको आप कॉपी भी कर सकते हो या फिर नोट डाउन भी कर सकते हो। और साथ में यहाँ पे डाउनलोड एक नॉलेजमेंट नंबर मिलता है, इसको भी आपको डाउनलोड करके रख लेना है जिसमें आपका रेफरेंस नंबर रहता है। तो सिंपल यहाँ पे डाउनलोड के ऑप्शन पे क्लिक करोगे एंड ये आपको देखने को मिलेगा। इसको आपको सिंपल सा आपको डाउनलोड करके रख लेना है, जिससे कि आपको यहाँ पे मान लीजिए ये जो रेफरेंस नंबर है ये अगर कहीं आप भूल जाते हो तो फिर एक्नॉलेजमेंट नंबर जो आप डाउनलोड किए हो उसके अंदर में आपका देखोगे, आपको एक बार दिखा दूँ तो देखोगे तो आपका एक्नॉलेजमेंट नंबर यहाँ पे आपको दिखाता है कॉर्नर में, और साथ में सबसे नीचे आप देखोगे तो यहाँ पे भी एक्नॉलेजमेंट नंबर यहाँ पे आपका रेफरेंस नंबर आपको दिखाता है। तो एक्नॉलेजमेंट नंबर और रेफरेंस नंबर दोनों ही सेम होता है। तो इसको आप डाउनलोड करके रख लोगे ताकि जब आपको ट्रैक करना हो, मान लीजिए यहाँ से आपने कॉपी करके रखा, नोट करके रखा, वो कहीं गुम गया तो वो जो दिक्कत हो जाएंगे, फिर आप बाद में ट्रैक नहीं कर पाओगे। सो इस कारण से आप एक, एक फाइल आप डाउनलोड को, को भी रख लोगे ताकि आपके लिए अच्छा रहेगा। सो मैं यहाँ पे इस रेफरेंस नंबर को कॉपी कर लेता हूँ। एंड ये जो कि सबमिट होने के बाद में आपको क्या करना है, यहाँ पे ओके के ऑप्शन पे क्लिक करना है। एंड क्लिक करने के बाद में आपको अपने इस, अपने एप्लीकेशन को ट्रैक करना है कि वो सक्सेसफुली सबमिट हुआ या फिर नहीं। तो यहाँ पे ट्रैक एप्लीकेशन स्टेटस, स्टेटस पे क्लिक करना है। एंड क्लिक जैसे ही करोगे तो थोड़ा सा यहाँ पे लोडिंग लेगा as per network issue. And उसके बाद में यहाँ पे आपको रेफरेंस नंबर डालने को, डालने के लिए बोलेगा। तो जो भी आपने रेफरेंस नंबर कॉपी किया है या फिर जो भी एक्नॉलेजमेंट नंबर डाउनलोड किया है वहाँ पे आपको रेफरेंस नंबर देखने को मिलता है कॉर्नर में और यहाँ पे टॉप कॉर्नर में, तो वहाँ से भी आप देख करके डाल सकते हो। सो मैंने यहाँ पे कॉपी किया तो मैं वो रेफरेंस नंबर डाल दिया। एंड यहाँ पे आपको स्टेट सेलेक्ट करना है अपना। एंड इसको सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे सिंपल सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपका रेफरेंस नंबर, आपका स्टेट, आपका असेंबली एंड आपका नाम है यहाँ पे आप देखा दिखाएगा एंड सबमिशन डेट यहाँ पे दिखाएगा। तो यहाँ पे हमारा जो फॉर्म है वो सक्सेसफुली सबमिट हो चुका है। तो यहाँ पे एक ग्रीन टिक दिखा रहा है। तो जैसे ही आगे प्रोसेस होगा उसके बाद दूसरा ग्रीन टिक होगा एंड तीसरा ग्रीन टिक होगा। एंड जैसे जैसे स्टेप आगे जाएगा जो कि यहाँ पे आपको चेंजेस करेंट स्टेटस में देखने को मिलेगा। जैसे यहाँ पे कंप्लीटेड स्टेटस दिखाएगा तो समझिए कि आपका PVC voter ID card by post आपके घर पे आने के लिए रेडी हो गया। ये पूरे प्रोसेस में लगभग सात से दस दिन यानी कभी-कभी दस से पंद्रह दिन भी समय लग जाता है। तो आपको बस अब कुछ नहीं करना, बस यहाँ पे आपको आना है और अपने एप्लीकेशन को इस, अ, अपने, अपने एप्लीकेशन स्टेटस को ट्रैक करना है कि आपका एप्लीकेशन स्टेटस सक्सेसफुली कंप्लीट हुआ या फिर रिजेक्टेड हुआ। वैसे यहाँ पे रिजेक्टेड ज़्यादातर होता नहीं है, सक्सेसफुली यहाँ पे होता है, कंप्लीटेड हो जाएगा। एंड उसके बाद आपका जो वोटर कार्ड है वो बाई पोस्ट आपके घर पे पहुंचा दिए जाएंगे, जो कि PVC voter ID card होगा, जो कि आपको घर पे बाई पोस्ट आपके पहुंचा दिए जाएंगे। तो कुछ इस स्टेप्स को फॉलो करके आप घर बैठे PVC voter ID card को अप्लाई कर सकते हो। कहीं भी आपको जाने की ज़रूरत नहीं है, कहीं भी एक रुपये भी देने की ज़रूरत नहीं है।